ऑलराइट, कैसे सभी उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। इस वीडियो के अंदर मैं लेवल 2 के एक लैब का सॉल्यूशन आप लोगों को प्रोवाइड करने वाला हूँ। एंड इस लैब का नेम होने वाला है big lake qwik start. Simply start lab पे क्लिक करते हैं। इसके अंदर यहाँ पे आपको टोटल 6 टास्क मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे I am not robot पे क्लिक करना, यहाँ पे जो कैप्चा होगा फिलअप कर लेना। Then यहाँ पे क्रेडेंशियल आएंगी, उस क्रेडेंशियल से यहाँ पे लॉग इन कर लेना। क्रेडेंशियल यहाँ पे कॉपी करना, ओपन गूगल क्लाउड कंसोल पे सिंपली क्लिक करना, यहाँ पे जो क्रेडेंशियल दी गई है इसे इसमें लॉग इन कर लेना। Click on use another account, यहाँ पे जो आपको क्रेडेंशियल दी गई है सिंपली इसको कॉपी करना, इधर आना, यहाँ पे पेस्ट करना, क्लिक ऑन नेक्स्ट, यहाँ पे जो पासवर्ड है इसको कॉपी कर लेना, इधर आना, पेस्ट करना एंड क्लिक ऑन नेक्स्ट। यहाँ पे आप लोग इंटर हो जाओगे गूगल क्लाउड कंसोल के अंदर। I understand पे सिंपली क्लिक करना। कुछ बेसिक कमांड है इसको यहाँ पे रन करवाना, जो कि G cloud auth list, G cloud config list project, जो कि क्लाउड सेल में आपको रन करवाना होगा। टास्क 1 में यहाँ पे आपको BigQuery में आना है, एसक्यूएल वर्कशॉप में आना है, डन करना है एंड ऐड करना है एक connection to external data sources करके। चलो हम लोग ये सब काम कर रहे होंगे। सिंपली आ जाते हैं हम लोग क्लाउड सेल में, टर्म ऑफ सर्विस पे क्लिक करते हैं, एग्री एंड कंटिन्यू पे सिंपली क्लिक करते हैं एंड then फिर यहाँ पे आ जाते हैं BigQuery के अंदर, यहाँ पे सिंपली क्लिक करना एंड then फिर हमें ऐड करना है BigQuery के अंदर, तो सिंपली यहाँ पे डन पे सिंपली क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे एक ऐड का ऑप्शन आ जाएगा एंड यहाँ पे आपको connection to external data sources का ऑप्शन आ जाएगा एंड यहाँ पे आपको कनेक्शन टाइप में देख लेते हैं क्या है इंस्ट्रक्शन के अंदर। तो स्क्रॉल करके नीचे आना, in the connection type list यहाँ पे big lake remote function select करना। ओके ओके कनेक्शन टाइप में यहाँ पे big lake and remote function में सिंपली क्लिक करते हैं एंड then यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आना है एंड यहाँ पे आपको कनेक्शन आईडी दी गई है, इसको कॉपी कर लेना एंड इधर आना, यहाँ पे पेस्ट करना। रीजन के अंदर यहाँ पे मल्टी रीजन यूएस होना चाहिए, ठीक है, ये है and, and then simply create connection पे क्लिक करना। ये टास्क आपका कंप्लीट हो जाएगा। चेक माय प्रोग्रेस पे सिंपली क्लिक करना, यहाँ पे एरर आए तो थोड़ा सा वेट कर लेना है। Then यहाँ पे चेक माय प्रोग्रेस पे फिर से क्लिक करना, ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। टास्क 2 पे हम लोग एंट्री ले चुके हैं एंड यहाँ पे आना है, I am admin पे ग्रांट एक्सेस करना है एंड यहाँ पे जो क्लाउड स्टोरेज बकेट है I am admin में आ जाना है, I am पे सिंपली क्लिक करना है, ग्रांट एक्सेस पे सिंपली क्लिक करना है। I am roles में ग्रांट एक्सेस का यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसमें सिंपली क्लिक करते हैं। न्यू प्रिंसिपल में यहाँ पे हमें क्या करना होगा, enter the service account that you copied earlier. तो यहाँ पे कॉपी करना था मुझे, वो मैं भूल चुका हूँ। सिंपली यहाँ पे कैंसिल करते हैं एंड आ जाते हैं अपने BigQuery पे। तो अभी हमें यहाँ मिल जाएगा जो हमने क्रिएट किया एक्सटर्नल कनेक्शन, यहाँ पे सिंपली क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे इसको 3 डॉट पे क्लिक करना या फिर नीचे स्क्रॉल करके आना, यूएस डॉट माई कनेक्शन है ना, यहाँ पे सिंपली क्लिक करना एंड यहाँ पे एक सर्विस अकाउंट आपको मिल जाएगा, इसको सिंपली कॉपी कर लेना एंड then फिर से आ जाना I am admin में एंड uh, फिर यहाँ पे हम लोग ग्रांट एक्सेस कर रहे होंगे, I am पे सिंपली क्लिक करना एंड यहाँ पे आपको ग्रांट एक्सेस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। प्रिंसिपल में जो हमने अभी सर्विस अकाउंट कॉपी किया यहाँ पे पेस्ट करना है, क्लिक ऑन इंटर, इस तरह का आ जाएगा, मतलब सही जा रहे हो। फिर यहाँ पे सिलेक्ट रोल, रोल में हमें क्लाउड स्टोरेज व्यूअर रोल देना है, तो स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आ जाना है एंड यहाँ पे क्लाउड स्टोरेज व्यूअर रोल्स देना है, तो cloud storage object viewer roles, ठीक है, एंड यहाँ पे सेव कर देना है। चेक माय प्रोग्रेस पे सिंपली क्लिक करना, टास्क 2 भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। फिर से यहाँ पे चेक माय प्रोग्रेस पे क्लिक कर देना, अगर थोड़ा सा एरर आए तो थोड़ी देर बाद यहाँ पे जो है टिक लग जाता है। टास्क थर्ड पे आ गए हैं, जहाँ पे हमें करना है एक बिग लेक टेबल क्रिएट करना है, तो उसके लिए क्या करना है, एसक्यूएल वर्कशॉप पे आना है, then यहाँ पे डेमो डेटा सेट का नेम देना है। इसके लिए हमें क्या करना होगा, क्रिएट डेटा सेट पे सिंपली क्लिक करना। ओके, यहाँ पे BigQuery पे आ जाते हैं एंड uh, यहाँ पे BigQuery पे सिंपली क्लिक करना, सिंपली इस पे क्लिक करना, यहाँ पे आपको क्रिएट डेटा सेट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे क्लिक करना, यहाँ पे क्रिएट डेटा सेट का एक ऑप्शन इस पे क्लिक करना एंड then यहाँ पे डेटा सेट आईडी यहाँ पे जो कॉपी की थी पेस्ट कर देना, यहाँ पे आपको दिया गया डेटा सेट आईडी का नेम Then multi reason होना चाहिए एंड then फिर क्रिएट कर देना। ओके, मल्टी रीजन है यहाँ पे and simply create data set पे क्लिक करते हैं, ये क्रिएट हो जाएगा। डेटा सेट क्रिएट करने के बाद यहाँ पे इसके अंदर हमें एक टेबल भी क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे डेटा सेट क्रिएट हो चुका है, क्रिएट टेबल पे सिंपली क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे गूगल क्लाउड स्टोरेज पे सिंपली क्लिक करते हैं एंड स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है। Okay, qwiklabs and customer dot C भी होना चाहिए। ओके, यहाँ पे ब्राउज पे सिंपली क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे एक बकेट नेम शो हो जाएगा, इस पे सिंपली क्लिक करना है। कस्टमर डॉट सी वाले को सिलेक्ट कर लेना, यहाँ पे सिलेक्ट करना एंड then ये सिलेक्ट हो जाएगा। इसके आगे हमें क्या करना है, बेसिकली आना है, टेबल नेम ये देना है, big lake table name and okay, इसको कॉपी कर लेना एंड यहाँ पे आना, इधर स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना, टेबल नेम यहाँ पे दे देना है एंड ओके, यहाँ पे आपको ओके then table type में यहाँ पे हमें एक्सटर्नल टेबल पे क्लिक करना है, यहाँ पे चेक बॉक्स में चेक कर देना है। यहाँ पे एक बार चेकआउट कर लेना, यहाँ पे आपका यूएस माई कनेक्शन होना चाहिए एंड then यहाँ पे इस पे क्लिक करना है एडिट एज टेक्स्ट पे एंड यहाँ पे आपको कुछ कमांड दिए गए हैं, इसको कॉपी करना, डायरेक्टली यहाँ पे जाकर पेस्ट कर देना। पेस्ट करने के बाद क्रिएट पे सिंपली क्लिक करना, क्रिएट टेबल एंड ये क्रिएट हो रहा होगा। स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना, यहाँ पे चेक मैप को रीच करवा लेना। जब ये टास्क कंप्लीट हो जाए यहाँ पे आपका चेक माई प्रोसेस में टिक लग जाएगा, यहाँ पे लग चुका है। एंड टास्क फोर में query big lake table through BigQuery. Okay, कुछ देर पहले हम लोगों ने मैनुअली डेटा सेट क्रिएट किया एंड then यहाँ पे हम लोगों ने बिग टेबल क्रिएट किया था। अब हम लोग क्वेरी के जरिए जो ये सब काम कर रहे हैं, सिंपली इसको पेस्ट करते हैं, रन करते हैं एंड ये रन हो जाएगा। स्क्रॉल करके नीचे आना, फाइल में हम लोग एंट्री ले चुके हैं, इसमें करना है setup access control policy. Okay, तो यहाँ पे स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना, बिग क्वेरी एसक्यूएल वर्कस्पेस पे आना है, डेमो डेटा सेट पे क्लिक करना है, बिग टेबल पे क्लिक करना है एंड एडिट स्कीमा पे क्लिक करना। ओके, ये सब हम लोग काम कर रहे होंगे, इस पे क्लिक करते हैं। एडिट स्कीमा का यहाँ पे एक ऑप्शन आपको नीचे शो हो रहा है, ठीक है, सिंपली इस पे क्लिक करना है। स्क्रॉल करके नीचे आना, यहाँ पे कुछ चीजें दी गई है, बस उसमें करना है address, postal code, phone number, ठीक है। एड्रेस यहाँ पे शो हो जाएगा आपको, सिंपली इस पे चेक कर देना है। यहाँ पे आपको पोस्टल कोड शो हो जाएगा एंड फोन, इस पे यहाँ पे कर देना। यहाँ पे ऐड पॉलिसी टैग पे क्लिक करना एंड then यहाँ पे आपको आगे क्या करना है एंड then फिर हमें यहाँ पे पॉलिसी लगाना है, तो सिंपली इसको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको इसको क्लिक कर देना है। Then यहाँ पे सिलेक्ट कर देना एंड यहाँ पे आपको वार्निंग टाइप का शो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सेव कर लेना, ये आपका टास्क कंप्लीट हो गया है। एंड then scroll करके थोड़ा सा नीचे आना है इंस्ट्रक्शन सेक्शन में एंड यहाँ पे आपको ये वाले कमांड को कॉपी कर लेना है, आना इधर क्वेरी में, यहाँ पे पेस्ट करना, रन करवा देना, ठीक है। एरर वगैरह शो होगा रहने देना, उसको इग्नोर करना। ओके, यहाँ पे स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना, इस कमांड को कॉपी कर लेना, इधर आना एंड इसको सेट करके फिर यहाँ पे न्यू वाले कमांड को पेस्ट करना, रन करना, ये रन हो जाएगा। स्क्रॉल करके नीचे आना, टास्क सिक्स में हम लोग एंट्री ले चुके हैं एंड इसके अंदर भी बेसिकली हमको एक टेबल क्रिएट करना है। Then यहाँ पे ये टास्क हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो हमें करना है क्या है, डेमो सेट में आना है, क्रिएट टेबल करना है एंड इस टेबल में भी यहाँ पे इनवॉइस डॉट सी भी रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे इस पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे क्रिएट टेबल का एक ऑप्शन मिला है, इस पे क्लिक करते हैं, क्लाउड स्टोरेज सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लिया, ब्राउज पे सिंपली क्लिक कर ये वाले बकेट को क्लिक कर लेते हैं एंड यहाँ पे इनवॉइस डॉट सी भी जो है इसको सिलेक्ट करना है, यहाँ पे सिलेक्ट करना एंड स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना, इस टेबल का नेम हमें देना है एक्सटर्नल टेबल करके, ठीक है। इसको कॉपी कर लेना, इधर आना।
इधर ना यहाँ पे टेबल में इसको पेस्ट कर देना। टेबल टाइप जो यहाँ पे एक्सटर्नल टेबल रखना है इसको यहाँ पे चेक कर देना, इसको एडिट कर लेना। एंड यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो कमांड दिया गया है इसको कॉपी करना, इधर आना, यहाँ पे पेस्ट कर देना एंड यहाँ पे सिंपली क्रिएट टेबल पे क्लिक करना। जब ये क्रिएट हो जाए चेक मार्क पर इस पर सिंपली क्लिक करना, ये टास्क आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसको कर लेते हैं, देखते हैं टास्क कंप्लीट हुआ नहीं। यहाँ तो हो चुका है एंड यहाँ भी हो गया, मतलब सारे चेक मार्क प्रोसेस हो चुके हैं, बस थोड़े से बच चुके हैं। इसको भी यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं। जब ये टास्क कंप्लीट हो जाए, कुछ कमांड और बच गए, इसको हमें क्या करना है, क्लाउड सेल में रन करना है। तो यहाँ आना, यहाँ पे क्लाउड सेल ओपन कर लेना एंड इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना। कंटिन्यू पे क्लिक करना, ये वाले कमांड को कॉपी कर लेना, इधर आना, यहाँ पे क्लाउड सेल में आकर पेस्ट कर देना है। क्लिक ऑन इंटर, ये आपका रन हो जाएगा। देन यहाँ पे स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना, इस वाले को कॉपी करना, इधर आना, यहाँ पे ऑथोराइज पे देना, ऑथोराइज पे क्लिक कर देना एंड जब भी ऑथोराइज हो जाए यहाँ पे दूसरा कमांड को आप पेस्ट करना एंड रन कर देना। स्क्रॉल करना, थोड़ा सा नीचे आना, इस वाले कमांड को कॉपी करना, इधर आना, पेस्ट करना, क्लिक ऑन इंटर, ये भी आपका टास्क कंप्लीट हो रहा होगा। इस वाले कमांड को कॉपी करना, इधर आना, यहाँ पे आपको इसको पेस्ट करना है, क्लिक ऑन इंटर, ये भी आपका रन हो जाएगा। एंड देन यहाँ पे चेक माई प्रोग्रेस पे सिंपली क्लिक करना, ये टास्क आपका कंप्लीट हो जाएगा। चेक माई प्रोग्रेस पे दो तीन टाइम्स जो वो क्लिक करना, थोड़ा सा वक्त लग जाता है यहाँ पे अपडेट होने में, तो नो प्रॉब्लम। अगर एरर आए तो फिर से यहाँ पे चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक करना, ये अपडेट हो जाएगा एंड यहाँ पे आपका टिक लग जाएगा। लैब्स आपका कंप्लीट हो चुका है, एंड लैब पे क्लिक करना। मिलते हैं इस तरह की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और थैंक यू.